देखे जिब सरकार मजबूत होता है सभी देश हमारे देश को आधर करती है एक संबान देश के प्रति बढ़ जाता है और अपैक्षा यह भी बढ़ती है तो भारत के प्रति काफी एक अपैक्षा के द्रिष्टी बनी हुई है इस वाक्त और हर देश में कुछ न कुछ भी है जैसे जपान में आप देखेंगे वहां टीम वर्क बहुत बढ़िया होता है अमेरिका को आप देखोगे तो वहां मार्केटिंग स्ट्राटजी घजब के होते हैं वह अमावासियक के दिन चांद बेच देंगे हिजी को भी अपड़ा करके चांद बेच देंगे इतना होश्यारी है मार्केटिंग में जर्मनी में देखोगे तो आप वहां नुक्स नहीं निकाल सकते हैं उनके इंजिनों में प्रिसिशन बहुत अच्छा है हर चीज की जो एक क्या कहते हैं सिद्धता वो बेकसूर करते हैं तो इस तरह से अलग-अलग प्रांतियों में भारत की जो विशेष्टा है यह आत्मियता मानवता एक आपसी भाई चारा एक मानवी गुन आत्मियता जो है भारत की विशेष है और यह गाउं गाउं में आपको दिखते हैं शहरों में कम हो गया शहर तो दुनिया बर का एक साह हो गया वर आज भी मानवी मौलियों को भारत के गाउं में हम जागरत देख पाते हैं लिए हमारा प्रश शिक्षा पद्धति में मूल बूत परिवर्तन की ज़रूवरत ह जो में मरे डिग्री सबत्र की बैचूलर डिग्री ले लेते हैं सनातकोतर बन जाते हैं फिर नौक्री नहीं मिलती है आपने हाली में सुना। यूपी में कैसे 34 लाख लोग एक नौकर के पोस्ट के लिए अप्ले की हैं कुछ ही 100 नौकर के पोस्ट के लिए तो एक skill development training हमको चाहिए कुशलता आनी चाहिए फिर हर profession की dignity बरकरार बनाये रखना चाहिए किसी भी व्यवसाय का अपना आत्मसम्मान है वो आत्मसम्मान हमारे देश में गड़ता चला जा रहा है किसानों को कोई खदर नहीं करते और खेती करना ही एक निकम्म काम समझने लगे हमारे देश के लोग हम कहां जाएंग तो कृ कृशी का कृशीक का जो सम्मान सम्मान है उसको बनाये रखना इसी तरह से इतने सारे मंदिर है मस्जीद है पूजा पाट करते इन में भी एक अलग से dignity चाहिए एक गवरवानमित हो इनकी पढ़ाई ढंकी हो ये भी हम देखते हैं ये कमी है सामाजिक कार्य करता लीजिए लगू उद्योग और राजनीती भी राजनीती के लिए भी एक प्रशिक्षन के अवश्यक्ता है मैं इस बहुत कमी महसूस करता हूँ इस चीज़ का देश में राजनीतियों के लिए धंका प्रशिक्षन चाहिए न केवल सिरफ विधान सबाया विधान परिश्यद या लो ग्राम पंचायत की स्थर पर भी कोई ग्राम पंचायत के सदस्य बन जाते हैं उनको पता नहीं चलता है कि उनकी जिम्मेदारिया क्या है और क्या क्या वो कर सकते हैं अपने गाउं के लिए यहां पर सबसे बड़ी कमीदी नजर आती है यह एक प्रशिक्षन के आवश्यक् कि यहां काम के लिए बहुत आस्पद है मौकी तो बहुत है यहां और उन मौकों को जीवन में लागू करने के लिए धर्वाजा खोलनी पड़ेगे हमको तो यह बहुत आवश्यक है लोगों को अवगत कराएं संभावना यह क्या क्या है कहां तक वो उपर चड़ सकते हैं क कहां तक आप सुधार ला सकते हैं जो परिस्तिती है उनका आसपास की केवल सरकार से गरेबी अमेरी की बीच में जो खाई है वो नहीं खत्म हो सकते हैं यह दोनों तरफ से आना पड़ेगा गरीब को भी अपना आत्म विश्वास जताना जतानी पड़ेगी और अमीर को भी थोड़ा उदार होना पड़ेगा जब यह दोनों होता है मानसिक परिवर्तन आने लगती है और यह अध्यात्म से संबाव है अध्यात्म गरीब से गरीब लोगों के बीच में भी एक जोश जगा सकता है अध्यात्म उनके बीतर एक स्रुजनात्म क्ताव जगा सकते हैं आत उनके बीतर करुना का भाव एक सेवा का भाव ला सकता है सरकार काफी अच्छे कदम उठा रहे हैं मगर उसको प्रत्यक्ष अनुभव होने में मुझे लगता कुछ समय लग सकता है क्यों कोई भी योजना तकी भीज बोते ही हम चाते हैं तुरंट फल आ जाए वो तो नहीं होता तो इसलिए एक दो साल तो सबर करनी पड़ती है मुझे यकीन है सबर करके कुछ हो जाएगा मगर सरकार में लूप होल्स भी बहुत है मने छेद भी बहुत है इस सब को ठीक करने में प्रदान मंत्री कामियापी होंगे ऐसा मैं अभी तक आशा रख रहा हूँ देखिए हम सच्चे दिल से कोई भी काम लेते हैं इश्वर की कृपा होती है और महत्वपूर्ण काम कोई भी होता हो तो वो मनुश्य प्रयत नहीं नहीं उसके साथ इश्वरी शक्ती भी होने से ही होगा अब ऐसा ही होता है पहले विश्वास जता है और ये नकसली प्रभावित क्षेत्रों में बहां लोगों को समझाएं देखिए जब नकसली प्रभावित क्षेत्र में क्या हो गया उनको शिक्षा से हमने दूर रखा है और धर्म से दूर हो गए वो शिक्षा से दूर हो गए और तनाव भर गया और साथी साथ कोई सवलत नहीं मिला वहाँ तो कई तरह की कारिक्रम को लेना पड़ेगा साथ साथ और डायलोग मैं समवाद इनके साथ समवाद से ही इस युद्ध से दोनों को जीत होगी सरकार को भी नकसलियों को भी विन विन सेच्वेशन जिसको कहते हैं कोई लड़ता है किसलिए लड़ता है अपने परिशानी दूर करने के लड़ता है मोज के लिए नहीं लड़ रहे हैं ये गेम्स नहीं है स्पोर्ट्स नहीं है खेल खुद के लिए नहीं लड़ रहे हैं लकसल वाद लकसली लोग लड़ रहे हैं एक सामाजिक न्याए के लिए और सामाजिक न्याए तब ही मिलेगा जब समाज के हर तक्त के लोग मिल के इस काम को हाथ में लें हैं तो हिंसा के मार्क में चलने से कदा भी वो अपने लक्ष तक नहीं पहुंच पाए देखिए आलोच ना करना विशलेश ना करना मेरा काम ने आप जनरलिस्ट लोग अच्छे से जानते हैं आप लोग के पास आखड़े होते हैं आप लोग सबसे बाचीत भी करते हैं हमारा मकसद यह हैं जब भी कोई शांती का पहल करेंगे उस वक्त सब का योगदान उसमें जरूरत है सरकार की भी चलना चाहिए आम जन्ता की भी चाहिए धार्मिक लोगों का चाहिए माध्यम का भी उसमें साथ देना बहुत जरूरी तो इस तरह से समाज की ये चार पांच स्थम्ब जो है सब मिल के एक महत्वपूल काम हम साथ सकते हैं राजखी इस तर पर जरूर मतबेद है बहुत बड़ा फासला है मर आम जन्ता की दृष्टी कोंट से हम देखते हैं तो हमको तो बहुत अच्छा स्वागत मिला वहाँ लोगों ने कहा आप साथ साल से हम लोग यहाँ आपकी इंतजार कर रहे थे तो आप और हमको इंतजार मत कराए और साथ साल जल्दी जल्दी आई है यह हमको लोगों ने कहा प्रेमी लोग सब जगे हैं मुझे लगता है जब आम जन्ता आपस में एक माहितरी भाव बढ़ाने लगते हैं तो धिरे धिरे राजकारण में भी वो जलकने लगेगे देखे आज कल कोई भी देश युद्ध से लाभानमित नहीं हो पाएगा और युद्ध से नुकसान ही नुकसान होगा दोनों तरह इसलिए युद्ध बुद्धिमत्ता का भाशा नहीं है आज बातचीत और समझ जब ये बढ़ते हैं तो युद्ध की संभावना बहुत कम हो जाती है और इस सबसे पहले आतंकवाद खतम होना चाहिए और आतंकवाद का जड़ जो है वो अविश्वास है और अंदविश्वास है अविश्वास और अंदविश्वास इसको दूर करने की सब प्रयत सब को करना बड़ेगा भारत का पुराना वुक्ती है वसुदही वकुटुमवकम उदार चरिता नाम तो वसुदही वकुटुमवकम हम सब बड़े उदार चरित हैं तो सारी दुनिया हमारे परिवार है तो सारी दुनिया के लोग दिल्ली में इकठे हो रहे हैं पैंटीस वर्ष हुआ जा रहा है अपना ये जो कारे कलाब हम लोग जब शुरू कियें तब से तो ये सब लोगों की चाह है कि सब इकठे होएं एक बार और एक भविसमारो सब लोग इकठे हो करके वहां हर देश की और देश की हर प्रांती की कला को और ज्ञान ध्यान का एक बड़ा सुन्दर उत्सव मनाने है